रेमजा खदान पर देर रात कलेक्टर संजय श्रीवास्तव का छापा, मौके से एक जेसीबी को पकड़ा, रेत माफियाओं के हौसले किए परास्त। अवैध रूप से रेत निकालने की सूचना पर कलेक्टर पहुंचे रेमजा खदान पर। रेत माफियाओं के विरुद्ध collector ki karwai. रात एक बजे पहुंचे रेमजा खदान पर और मौके से पकड़ा एक जेसीबी को। जिले में इस समय रेत पूर्णतः प्रतिबंध है, क्योंकि किसी भी खदान को संचालित करने का किसी के पास वैध पुख्ता टेंडर नहीं है। उसके बावजूद जिले में चोरी छिपे अवैध रूप से रेत खदानों से रेत माफिया खुलेआम रेत निकाल रहे हैं और जिले के मुखिया कलेक्टर संजय श्रीवास्तव है कि इन पर लगातार नकेल कसने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। दिन हो या रात के 12 बज रहे हो, अवैध रेत की सूचना कलेक्टर को कोई भी फोन के माध्यम से देता है तो कलेक्टर वाहन बदल कर या उस रेत खदान पर पहुंच जाते हैं और ताबड़तोड़ कार्रवाई को अंजाम देते हैं। दरअसल मामला यह है कि देर रात तकरीबन 12 बजे से 1 बजे के लमसम उमरी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले आने वाली रेमजा खदान पर अवैध रूप से धड़ल्ले से खुलेआम रेत निकालने की सूचना कलेक्टर श्री संजय श्रीवास्तव को लगी तो वह वहां पहुंच गए। कलेक्टर को देख रेत माफिया भागते नजर आए और इधर जिस जेसीबी से रेत निकाला जा रहा था उसको कलेक्टर संजय श्रीवास्तव ने मौके पर ही जब्त कर लिया। जानकारी के अनुसार कलेक्टर संजय श्रीवास्तव लोकसभा चुनाव में बेहद व्यस्त होने के बावजूद अवैध कार्यों को अंजाम देने वाले अड्डों को अकेले भंडाफोड़ करने में जुटे हुए हैं। इस समय चाहे रेत माफिया हो या शिक्षा माफिया या फिर मिलावटखोर खाद्य सामग्री बेचने वाला माफिया, सभी पर नकेल कस दी है और जिले में अवैध कार्यों को अंजाम देने वालों में इस समय चिल्ला चोट मची हुई है। कारण यह है कि ये माफिया जिन लोगों के दम पर इन कार्यों को अंजाम दे रहे हैं, कलेक्टर संजय श्रीवास्तव उनकी एक भी बात सुन नहीं रहे हैं इस समय। इसलिए जिले में माफियाओं में हड़कंप मचा हुआ है। कलेक्टर संजय श्रीवास्तव का साफ कहना है, कोई भी गलत विधि को अंजाम देता है, कोई भी गलत कार्य करता है और हमारी पकड़ में आता है तो उस पर हर हाल में कार्रवाई करेंगे, चाहे वह कितना बड़ा आदमी क्यों ना हो। खासकर अवैध रेत किसी भी कीमत पर चलेगा नहीं जिले में। अवैध कार्यों को अंजाम देने वाले माफियाओं की कमर तोड़ दी जाएगी और लगातार अवैध रेत खदानों को संचालित करने वाले लोगों को पकड़ा जा रहा है और उनकी कमर तोड़ी जा रही है। उसी तारतम्य में उमरी थाना क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले इस रेमजा खदान पर पहुंचकर रेत माफिया की जेसीबी मौके से पकड़ी है। कलेक्टर संजय श्रीवास्तव का साफ कहना है, कोई भी गलत कार्य जिले में नहीं होगा किसी भी कीमत पर। हर अपडेट देखने के लिए इस चैनल के लिंक पर सब्सक्राइब अवश्य करें।